हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे Logical gates की, जानेंगे Logical gates क्या होते हैं और कितने टाइप के होते हैं और उनको किस तरह से यूज़ किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे NOT GATE के बारे में। ठीक है, NOT GATE क्या करता है, देखिए आपके इनपुट को लेता है और उसको रिवर्स कर देता है। और देखिए इसका सिंबल किस तरह से होता है, यहाँ पर इसका इस इस तरह से आपका सिंबल होता है। अगर यहाँ पर वन डालेंगे तो आपको यहाँ पर जीरो मिलेगा, मतलब अगर आप यहाँ पर ट्रू डालेंगे तो फॉल्स मिलेगा। ठीक है, और यहाँ अगर आप जीरो डालेंगे तो आपको ये वन मिलेगा, मतलब अगर आप फॉल्स डालेंगे तो आपको ये ट्रू आउटपुट देगा। फॉल्स और ट्रू कहने का मतलब क्या है, वन और जीरो के कॉन्टेक्स्ट में कह रहा हूँ। ठीक है, वन मतलब ट्रू, जीरो मतलब फॉल्स, मतलब वन यहाँ पर अगर आपने दिया तो आपको जीरो वैल्यू मिलेगी। ठीक हो गया। अब देखिए इसकी ट्रुथ टेबल देख लेते हैं एक बार। हम लेंगे इनपुट और यहाँ पर हो जाएगा आउटपुट। तो अगर आपने जीरो दिया तो आपको आउटपुट वन मिलेगा, अगर आपने वन दिया तो आउटपुट आपको जीरो मिलेगा। ठीक है, तो इस तरह से आपका NOT GATE काम करता है, किसी भी तरह के इनपुट को रिवर्स कर देता है, उसको जीरो में कन्वर्ट कर देता है। अब बात करते हैं हम AND GATE की। ये हमारा AND GATE है। अब देखिए इसमें दो इनपुट हैं, यहाँ पर आप तीन इनपुट भी लगा सकते हैं और एक आउटपुट आपको मिलेगा। और किस तरह से परफॉर्म करता है उसके लिए हमें इसकी ट्रुथ टेबल देखनी पड़ेगी। अब देखिए, तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ इनपुट और यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ output. Input A B, A और बी ले रहा हूँ, दो इनपुट ले रहा हूँ, ठीक है, ए और बी, ठीक है, और इसका आउटपुट इस तरह से यहाँ पर होगा। तो यहाँ पर देखिए कुछ कॉम्बिनेशन आपके बनते हैं, जैसे कि अगर इसने जीरो जीरो दिया और वन वन दिया, ठीक है, और यहाँ पर जीरो वन जीरो वन, ये तरह के चार कॉम्बिनेशन आपके बने। तो यहाँ पर देखिए जो आउटपुट आएगा वो कैसे आएगा, वो ए इंटू बी आएगा, ठीक है, ए मल्टीप्लाई बाई बी, ठीक है, जीरो इंटू जीरो जीरो आएगा, zero into one zero, zero one into zero zero और वन इंटू वन वन। आपका ये वन कब देगा, जब दोनों ही इनपुट वन होंगे आपके। ये आपका AND GATE है, ठीक है। अब हम बात करते हैं OR GATE की। देखिए OR GATE किस तरह से परफॉर्म होता है, OR GATE का सिंबल क्या है, आप जैसे दो OR GATE का सिंबल इस तरह से आपका रहता है, ठीक है। यहाँ पर भी हम दो इनपुट ले रहे हैं, आप चाहे तो तीन इनपुट भी ले सकते हैं, लेकिन आउटपुट कैसे जनरेट होगा इसका, इसका आउटपुट जनरेट होता है प्लस करके, इनपुट और ये आउटपुट। यहाँ पर मैंने ए और बी ले लिया, दो इनपुट ले लिए मैंने, ये जीरो जीरो होगा, वन वन और यहाँ पर वन जीरो वन जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जीरो वन किस तरह से फॉर्म करेगा, ये ए प्लस बी की तरह फॉर्म करेगा, जैसे ऐड होता है, जीरो और वन ऐड होगा वन आएगा, जीरो और जीरो ऐड होगा जीरो आएगा, जी वन और वन होगा वन आएगा, ठीक है। मतलब दोनों इनपुट जब ऑन होंगे तो यहाँ पर ये ऑन आएगा, ठीक है, वन आएगा, वन और जीरो होंगे तो यहाँ पर ये वन आएगा, ठीक है। ये जीरो कब देगा, जब दोनों ही जीरो होंगे, ठीक है। AND GATE समझ गए, OR GATE समझ गए, और मैंने आपको NOT GATE भी समझा दिया, ठीक है।
हम बात कर लेते हैं NAND GATE की। NAND GATE जो NAND है वो आपका नॉट प्लस एंड से बना है। इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें AND GATE तो होगा हमारा, लेकिन उसके साथ NOT GATE भी होगा। तो वो किस तरह से, यहाँ पर दो इनपुट लिए मैंने, ठीक है। NAND GATE का आपका इस तरह से होता है, डी का टाइप, और नॉट में यहाँ पर सर्किल लग जाता है, ठीक है, इस तरह से। इसकी टेबल कैसी होगी, हम यहाँ पर इनपुट ले लेते हैं सबसे पहले, और यहाँ पर ले लेंगे आउटपुट, ठीक है। इनपुट में मैं ए और बी ले रहा हूँ, दो input zero zero one one zero one zero one, ये मैंने इनपुट लिए, आउटपुट यहाँ क्रिएट होंगे। तो यहाँ पर कैसे होगा, ए मल्टीप्लाई बी फिर उसका उल्टा, ठीक है। तो यहाँ जीरो से जीरो मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर कितना आएगा, जीरो आएगा, लेकिन इसका उल्टा कर देंगे, अपोजिट कर देंगे, कॉम्प्लीमेंट कर देंगे, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ जीरो वन मल्टीप्लाई होकर जीरो आएगा, लेकिन इसका कॉम्प्लीमेंट कर देंगे तो वन आ जाएगा। यहाँ वन जीरो मल्टीप्लाई होकर जीरो आएगा, लेकिन उसका कॉम्प्लीमेंट कर देंगे तो वन आ जाएगा। और यहाँ वन और वन वन आएगा, लेकिन कॉम्प्लीमेंट कर देंगे तो जीरो आएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर नॉट की वजह से हमें क्या करना है, इसका कॉम्प्लीमेंट करना है, इसका निगेट करना है, इसका अपोजिट करना है। अब इसी तरह से होता है आपका NOR gate. NOR gate, NOR gate आपका किससे बना है, नॉट से प्लस और से, दो गेट से मिलके बनाए। इसका सिंबल किस तरह से होता है, सबसे पहले और का सिंबल लगाएंगे और यहाँ पर निगेट कर देंगे, बबल लगा देंगे, नॉर का गेट बन जाएगा, ठीक है। अब ये पढ़ना क्यों जरूरी है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए और गेट किस तरह से परफॉर्म करता है, NOR GATE, NOT GATE, ठीक है। जब हम अलजेब्रा, Boolean Algebra करेंगे तो वहां पर हम लोग क्या करेंगे, इसका यूज करेंगे। वहां पर मैं सीधे बोलूंगा कि मैं और गेट यूज कर रहा हूँ, NOT GATE यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने zero zero one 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 zero one zero इस तरह से इनपुट लिए मैंने। आउटपुट कैसा आएगा, ए प्लस बी का निगेट, ठीक है। मतलब जीरो और वन कितना होगा, प्लस होके वन आएगा, प्लस होके वन आना चाहिए, लेकिन इसका निगेट कर देंगे, जीरो कर देंगे। जीरो और जीरो प्लस करके जीरो आना चाहिए, निगेट कर देंगे वन आ जाएगा। वन और वन प्लस होके वन आना चाहिए, निगेट कर देंगे जीरो आ जाएगा। और जीरो वन प्लस करके वन आना चाहिए, निगेट कर देंगे जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो इसका इस तरह से आपका क्रिएट हो जाएगा, ठीक हो गया। अब हम समझते हैं एक्सक्लूसिव और और एक्सक्लूसिव नॉर के बारे में, ठीक है। एक्सक्लूसिव, अब देखिए ये ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ठीक है। ये EXOR का सिंबल है, EXNOR का सिंबल क्या है, एक्स और का में नॉट लगा हुआ है, ठीक है, सिंबल से समझ में आ जाएगा। और यहाँ पर सर्कल होगा इस तरह से, ठीक है। ये इसका अपोजिट है, ठीक है, EXOR EXNOR का अपोजिट है, ठीक है। तो इसकी ट्रुथ टेबल कैसी होगी, हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इनपुट ले लेंगे और यहाँ पर आउटपुट ले लेंगे, ठीक है। ए और बी लिया मैंने, zero zero one one zero one zero one, ठीक है। इस तरह से यहाँ भी क्रिएट कर लेते हैं इनपुट और आउटपुट, देखिए EXOR किस तरह से होता है, जैसे ए और ए प्लस का साइन और फिर सर्कल फिर बी, ठीक है। EXOR का साइन इस तरह से होता है। और EXOR में क्या होता है, देखिए अगर अगर सिमिलर होगा तो क्या कर देगा, जीरो आउटपुट दे देगा। अगर डिफरेंस होगा दोनों में इनपुट में तो यहाँ पर वन दे देगा, डिफरेंस है तो वन है, सिमिलर है तो जीरो है, ठीक है। इसी का अपोजिट यहाँ हो जाता है आपका EXNOR में, ए EXNOR का कॉम्प्लीमेंट है ये। किस तरह से, ये जीरो जीरो सिमिलर होने पे वन देता है, डिफरेंट होने पे जीरो देता है, ठीक है। तो इस तरह की आपकी ट्रुथ टेबल बनेगी, आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए ये लॉजिकल सर्किट आपके क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर से आपको कि, किसी भी तरह का एक्सप्रेशन दे दिया जाएगा, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलूँ कि मैं आपको एक एक्सप्रेशन देता हूँ ए बी इंटू ए, ठीक है, ये आपके एक्सप्रेशन है, तो इससे आपको क्या करना है, एक सर्किट क्रिएट करना है, लॉजिकल सर्किट। तो आपको किस किस का यूज़ करना है, जिससे आपको यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर ए और बी, ए इंटू बी, मतलब यहाँ पर कोई एक आपका एंड ऑपरेशन लगेगा, ये पूरा प्लस हो रहा है, इसका मतलब ये और ऑपरेशन लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से इसको बनाया जाता है, क्रिएट किया जाता है। इसका प्रोसेस क्या है वो हम Boolean Algebra सीखेंगे, उसके बाद हम लॉजिकल सर्किट्स क्रिएट करना सीखेंगे, ठीक है। क्योंकि कभी-कभी एक्सप्रेशन ऐसे दिए जाते हैं जो कि आपके रिडंडेंट होते हैं, ठीक है। जैसे कि हम लोग मैथ में करते थे, आपको कोई इक्वेशन दी जाती है, ठीक है, उसको फिर आपको क्या करना है, सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना होता है। उसी तरह से यहाँ पर भी होता है, आपको एक्सप्रेशन दे दिया जाएगा, उसको आपको सिंपलेस्ट फॉर्म में मतलब कम से कम Logical gate यूज़ करके क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पर देखिए जो मैंने क्वेश्चन लिया है, इसको मैं कैसे क्रिएट करूँगा, मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि ए और बी मल्टीप्लाई हो रहे हैं, इसका मतलब एंड है, तो मैं यहाँ पर एक AND गेट बना दूंगा। सबसे पहले मैंने इसको ए और बी नेम दे दिया, ठीक है। अब देखिए इसका जो इनपुट आएगा वो कितना आएगा, ए मल्टीप्लाई बाय बी आएगा। ये जो आउटपुट निकला ये मैं किसी इनपुट में ले लूंगा, किस में ले लूंगा, क्योंकि मुझे ए बी को यहाँ पर प्लस करना है ए के साथ, तो मैं और का गेट लगा दूंगा, ठीक है, और का गेट लगा लिया मैंने, और यहाँ पर इनपुट दूंगा ए, तो यहाँ पर देखिए क्या इनपुट आएगा, A plus A into B, ठीक है, ये आपका इनपुट आ जाएगा। ये और गेट है, ठीक है, ये और गेट है, ये AND गेट है। तो यहाँ से मैंने इन दोनों की मदद से ये क्रिएट करके दिखा दिया आपको, ठीक है। इसकी आपकी ट्रुथ टेबल भी बनाने को आ सकती है, आप ट्रुथ टेबल भी बना लेंगे, ठीक है, काफ़ी सिंपल है। ये था हमारा Logical gates के बारे में। हम नेक्स्ट वीडियो में हम लोग Boolean Algebra के बारे में बात करेंगे, उसको सीखेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you watching, good bye, take care.